Harda पटाखा फैक्ट्री का हाल अब कुछ ऐसा है कि यहाँ पर कई लोगों के घर बर्बाद हो चुके हैं, कई लोग अपनों को खो चुके हैं। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं जहाँ पर
वापस जा रहे थे वो, और दादी दादा सब बढ़िया है।
सब अच्छे।
आपका क्या नाम है?
नेहा चंदेले।
नेहा, क्या हुआ आपके परिवार के साथ?
पापा मम्मी पापा एक्सपायर हो गए हैं और बाकी सब तो हम सब ठीक है।
आपके क्या मम्मी पापा यहीं काम करते थे इस फैक्ट्री में?
काम नहीं करते थे हम, शादी में से आए थे, सब काम नहीं करते थे, घर ही रहते थे।
मतलब फैक्ट्री के पास में आपका घर है?
हमारा फैक्ट्री से चिपका हुआ घर ही था सर, दीवार ही चिपकी हुई थी हमारी फैक्ट्री से ही।
आप भी उस वक्त घर में ही थी?
हम चार भाई बहन ही है, हम ये चार भाई बहन, तीन बहन एक भाई।
आप घर में ही थे तब जब ये ब्लास्ट?
नहीं, मैं कोचिंग गई थी, मेरी बहन मम्मी घर थी और दादा घर थे, बाकी सब घर पे। मैं कोचिंग गई थी, दोनों स्कूल गए थे। हमारे घर में कुछ भी नहीं बचा सर, सब जल गया, घर भी नहीं बचा, माँ बाप भी नहीं बचे।
किसको गुनहगार मानती हैं आप, क्या इंसाफ चाहती हैं अब आप?
पटाखे वाले को गुनाहगारी है, इतनी आबादी में नहीं बनाता तो लोग आज जाते नहीं। इतनी आबादी में बसाया, उसको भी समझना चाहिए ना कि इतनी आबादी में लोग बसे, ऐसा नहीं करना चाहिए। बारूद वारूद सब बनाता था वो।
आप बड़ी बहन है?
हाँ जी, मैं बड़ी बहन हूँ।
अब घर में सबसे बड़ी आप ही हैं?
हाँ, घर में मैं सबसे बड़ी हूँ।
अभी सरकार से कोई आप तक फोन आया, कोई मदद आप लोगों तक पहुँच?
कोई मदद नहीं आई सर, कोई का फ़ोन नहीं आया, कोई की मदद नहीं आई, हमारे तक कुछ भी नहीं आया अभी।
ये आपका भाई है?
आपका क्या नाम है?
ये भाई नहीं है मेरा, भाई ये है, स्कूल से ही है वो तो, स्कूल की ड्रेस में ही है, दोनों भाई बहन स्कूल गए थे।
आपका क्या नाम है?
नेहा चंदेले नाम है मेरा।
ये तस्वीर आप देख रहे हैं कि नेहा अपना सब कुछ खो चुकी है, अपना घर, अपने माँ बाप और पूरे परिवार को देख रहे हैं। आप बताएं, आप घर में ही थे जब?
नो सर, हम स्कूल आए थे।
नहीं सर, स्कूल गए थे।
आप
स्कूल की ड्रेस में ही है।
मैं भैया इसको डॉक्टर पास लेके चली गई थी। सर हमारा तो कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी नहीं है, सब पूरा एक ही परिवार
हम एक ही परिवार के हम सब
हम सब एक ही।
के, कुछ भी नहीं बचा हमारा।
एक ही परिवार के हैं।
हमारा पूरा घर बार सब जल गया, बस भैया भाभी खत्म हो गए, बाकी तो हम।
हमारे बड़े भैया और भाभी। बाद में खोलना ना।
देखिए, ये तस्वीरें हैं रोती बिलखती हुई नेहा की, और वाकई में बेहद दर्दनाक तस्वीरें हैं। चूँकि ये लोग फैक्ट्री में काम भी नहीं करते थे, बल्कि फैक्ट्री के पास इनका घर था। धमाका इतना बड़ा था कि लोगों के घर उड़ गए। माँ बाप को खो चुकी है, घर पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। इंसाफ की तो गुहार लगाई रही है, साथ ही साथ सरकार से भी मदद चाह रही है कि किसी तरह की कोई मदद की जा सके। कैमरा पर्सन यशवंत के साथ शुभम गुप्ता, टीवी नाइन।